अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं आपके साथ dhanibakhsh और आज हम सीखने जा रहे हैं दो ग्रुप्स जिन, जिनका नाम है styles and editing. Last last lecture में हमने पढ़ा था पैराग्राफ और आज हम सीखेंगे styles and editing groups. So सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि Styles Group के बारे में कि Styles Group हम यूज़ करते हैं कोई भी टेक्स्ट पे कोई स्टाइल्स देने के लिए। सपोज़ करें पहले हम क्या करते थे, कोई भी टेक्स्ट लेते थे, उस पर हम सिलेक्ट करके क्या करते थे, सिलेक्ट करके यहाँ पे फ़ॉन्ट स्टाइल चेंज करते थे या उसके अलावा फ़ॉन्ट इंक्रीमेंट करते थे, डिक्रीज़ करते थे फ़ॉन्ट को, या बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन जो भी हम एक्शन परफॉर्म करते थे वो करते थे मैन्युअली। पर यहाँ पे हमारे मिलते हैं, हमें मिलते हैं कुछ हेडिंग से कुछ स्टाइल्स मिलते हैं जो हम इजीली ऐड कर सकते हैं और उसके साथ साथ उनका स्टाइल, उनका स्टाइल हर किसी का अलग अलग होता है। ये यहाँ पे मैं ओपन करता हूँ, ये देखें ये हमारी हेडिंग्स हैं। जैसे जैसे मैं इन सब में से कर्सर रखूँगा क्या होगा, उनकी स्टाइल्स, उनकी स्टाइल्स और उनकी साइज़ फ़ॉन्ट की वो चेंज होती रहेगी। ये देखें, तो इस स्टाइल का यही काम है। आगे में चल के जब हम पहुँचेंगे दूसरे टाइम में तो मैं आपको बताऊंगा हेडिंग और हेडिंग वन, हेडिंग टू, इनका और भी काम है, मगर वो अभी मैं आपको नहीं बताऊंगा। नेक्स्ट लेक्चर में आपको मैं ज़रूर बताऊंगा। फ़िलहाल के लिए आप इतना समझिए कि ये स्टाइल्स होते हैं जो हम अप्लाई करते हैं अपने फ़ॉन्ट्स पे डिफ़ॉल्ट। इन पे कलर भी अप्लाई हुए होते हैं और इनका स्टाइल और फ़ॉन्ट साइज़ इनकी हर, हर किसी की अपनी अपनी होती है। तो ये हो गया हमारे स्टाइल्स के बारे में। अब आगे चलते हैं, यहाँ पे हमारा है Editing Group. Editing Group में क्या होता है, सबसे पहले हमारा ऑप्शन आता है फाइंड। फाइंड की मीनिंग यही होती है कि किसी को फाइंड करना, ढूंढना। तो यहाँ पे भी इसका सेम ही काम है। आप क्या करेंगे, यहाँ पे आप जस्ट क्लिक करेंगे फाइंड पे। जैसे आप फाइंड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे साइड में आपको नेविगेशन का एक पैनल खोल के आएगा। उसमें आप क्या करेंगे, जो word आपको फाइंड करना है, अगर आपके डॉक्यूमेंट में कोई ऐसा कोई नेम है जो आप फाइंड करना चाहते हैं कि हम फाइंड करें, उसको रिप्लेस करें या कुछ भी, तो सबसे पहले आपको वो फाइंड करना है। फाइंड कैसे करें, अभी मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल देता हूँ। मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ टाइप। जैसे मैंने टाइप लिखा तो ये मुझे हाईलाइट करके बता रहा है कि यहाँ पे ये जो टाइप word है लिखा हुआ है। अभी यहाँ पे कितने रिजल्ट्स हैं, एक, क्योंकि सारे डॉक्यूमेंट में सिर्फ और सिर्फ एक ही नाम लिखा है, वो उसका जिसका नाम है टाइप। अगर मैं यहाँ पे चेंज करता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ ऑनलाइन, तो ऑनलाइन कितने वर्ड्स हैं, ऑनलाइन के दो वर्ड्स हैं हमारे डॉक्यूमेंट में। ये तो एक, एक पेज है, दो पेजेस है। अगर आपके पास थाउजेंड ऑफ पेजेस हो गए तो आप उसमें भी इजीली फाइंड कर सकते हैं। किसी भी पेज पे जो लिखा हुआ होगा आप वो आपके सामने हाईलाइट हो जाएगा। तो इसका काम क्या हुआ, फाइंड करना। चलें उसके बाद हम चलते हैं रिप्लेस की तरफ। रिप्लेस क्या करता है, जैसे आप रिप्लेस पे क्लिक करेंगे सबसे पहले क्या होगा, यहाँ पे ऑप्शन लगा फाइंड what, आप क्या ढूंढना चाहते हैं, जैसे मैं आप मैंने आपको बताया वो तो आपको मिल गया जो आप फाइंड करना चाहते थे। उसके बाद क्या करना है, हमें उसको रिप्लेस भी करना है। अब जब रिप्लेस करना है इस ऑनलाइन को, जो word आप वहाँ पे यूज़ करना चाहते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख दिया ऑफलाइन। अब मेरे ऑनलाइन के कितने वर्ड्स हैं, दो वर्ड्स हैं, अभी मुझे वो रिप्लेस करने हैं। अब सपोज़ करें यहाँ पे दो ऑप्शन हैं, एक है रिप्लेस और दूसरा है रिप्लेस ऑल। अब रिप्लेस अगर मैं करूँगा तो मेरा जो पहला word है वो रिप्लेस हो जाएगा डॉक्यूमेंट में, जो मेरा पहला word होगा वो रिप्लेस होगा। हाँ, दूसरी भी एक बात होती है, अगर आपका कर्सर जो नीचे हो, होगा अगर, तो वहाँ से ही स्टार्ट करेगा ये रिप्लेस करना। बस अगर सपोज़ करें मैं चाहता हूँ कि नहीं, यहाँ जहाँ पे ऑफलाइन ऑनलाइन लिखा हुआ है वहाँ पे ऑफलाइन आ जाए, तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे इजीली करेंगे रिप्लेस ऑल। तो ये आपको बता रहा है all done we made two replacement, मतलब मतलब कि इसने दो जो नेम्स थे वो रिप्लेस कर लिए हैं। यहाँ पे फाइंड हो गया, रिप्लेस हो गया, और ये है हमारा गो टू। अभी गो टू का काम बहुत इजी है और मैं आपको बताता हूँ इजीली। यहाँ पे कुछ सेक्शन से लाइन है, बुक मार्क के कमेंट से हम आगे पढ़ेंगे, मगर अभी मैं आपको ये बताता हूँ सिंपली लाइन, लाइन नंबर्स तो आपको पता होगा। अभी मैं कहता हूँ कि मुझे जो लाइन है जो इस डॉक्यूमेंट में वो मुझे जंप करना है ट्वेंटी टू पे। कौन सी लाइन पे? ट्वेंटी टू पे। मैं यहाँ पे करूँगा गो टू। जैसे मैं इसको क्लोज़ करूँगा तो ये यहाँ पे मुझे ये कर्सर ट्वेंटी टू रो पे मुझे लेके जाएगा। तो क्या होगा, अगर आपको किसी भी लाइन पे जंप करना है तो आप इजीली क्या करेंगे, जस्ट गो टू पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे भी ऑप्शन वो है गो टू वाला, आप यहाँ से भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे क्या करेंगे, जो लाइन आपको चाहिए मैं यहाँ पे फोर लिखता हूँ और उसके बाद कहता हूँ गो टू। बहुत ईजी ऑप्शन है। उसके बाद आपका ऑप्शन है वो है सिलेक्ट। अब सिलेक्ट कर हम यूजुअली यूज़ करते हैं, जैसे कि सिलेक्ट ऑल करते हैं ना, कंट्रोल ए। ये शॉर्टकट की मैं आपके साथ शेयर करूँगा, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताई थी और अभी बताता चलूँगा शॉर्टकट की एक साथ। तो सबसे पहले अब हम यहाँ पे आपको बताता हूँ कि सिलेक्ट ऑल लिखा हुआ है, सिलेक्ट ऑल, सिलेक्ट ऑल की शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस ए। क्या होगा, सारा का सारा डॉक्यूमेंट जो टाइप किया हुआ होगा वो सिलेक्ट हो जाएगा। अब आप पे डिपेंड करता है वो आप डिलीट करते हैं, उसकी फ़ॉन्ट साइज चेंज करते हैं, फ़ॉन्ट स्टाइल चेंज करते हैं या बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन करते हैं, वो डिपेंड करता है आपके ऊपर। चलिए ये तो हो गया सिलेक्ट ऑल। उसके बाद है सिलेक्ट ऑब्जेक्ट्स। अभी यहाँ पे हमारे डॉक्यूमेंट में ऑब्जेक्ट कोई भी नहीं है, हमारे डॉक्यूमेंट में कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं, क्योंकि एम एस ऑफिस में जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं वो होते हैं हमारे शेप्स से होते हैं, पिक्चर होती है, ये हमारा क्या होते हैं, ये हमारे ऑब्जेक्ट्स होते हैं। उनको सिलेक्ट करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं सिलेक्ट ऑब्जेक्ट्स।
चले वो हो गया। अभी मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे जो तीसरा ऑप्शन है वो है select all text with similar formatting. अब ये ऑप्शन बहुत ही मज़ेदार है और बहुत काम का ऑप्शन है। जैसे कि हमने यहाँ पे पहले सीखा था फॉर्मेटिंग, उसमें क्या करते थे हम फॉर्मेट को कॉपी करते थे। अभी मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे मैंने कोई पैराग्राफ लिखा, उसको मैंने सिलेक्ट करके कुछ फॉन्ट्स पे मैं क्या करता हूँ, मैं उसकी हेडिंग्स चेंज कर रहा हूँ, उसके बाद उसकी फ़ॉन्ट स्टाइल चेंज कर रहा हूँ। अभी मैं फॉर्मेट करके यहाँ पे ये सबको अप्लाई करता जाता हूँ, डबल क्लिक करता हूँ और यहाँ पे ये एक्टिव रहेगा अभी मेरा। अभी देखें अभी क्या है कि मैं चाहता हूँ कि जो जो मैंने फॉर्मेट कॉपी किए हैं, एक ये, एक ये, एक ये और ये लास्ट, मैं चाहता हूँ कि नहीं अभी इनकी जो साइज़ है वो फ़ॉन्ट स्टाइल है वो चेंज करूँ एट ए क्लिक, एट ए टाइम। अगर मैं ऐसे करूँगा इनकी फ़ॉन्ट साइज़ तो क्या होगा, एक को सिलेक्ट करना पड़ेगा, दूसरे को, फिर तीसरे को। मगर ये जो ऑप्शन मैंने आपको बता रहा हूँ वो इसलिए यूज़ होता है कि पहले क्या करेंगे आप, आप किसी भी word को सिलेक्ट करेंगे, क्या करेंगे आप उस word को सिलेक्ट करेंगे, फिर आप क्या करेंगे select all with similar formatting. अब जो ये फॉर्मेट जिस जिस वर्ड्स पे इस्तेमाल हुआ होगा वो सारे के सारे बीच में से सिलेक्ट हो जाएंगे। देखिए अभी आप इजीली इनका फ़ॉन्ट्स चेंज कर सकते हैं, आप उनकी फ़ॉन्ट स्टाइल चेंज कर सकते हैं, फ़ॉन्ट साइज़ चेंज कर सकते हैं, या कोई भी आप फॉर्मेट अप्लाई करना चाहते हैं तो वो आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं सिर्फ सिलेक्टेड टेक्स्ट पर। मैं आपको यहाँ पे करके दिखाता हूँ। ये देखें अभी मैं यहाँ पे देखिए मैं चेंज कर रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ वो जो सिलेक्टेड टेक्स्ट है वो ही सिर्फ और सिर्फ चेंज हो रही है। तो होप कि ये आपको समझ आ गया होगा सिलेक्ट ऑप्शंस में। और लास्ट में ऑप्शन है सिलेक्शन, सिलेक्शन पेन। अब ये सिलेक्शन पेन में क्या होता है, मैं यहाँ पे इसको हाइड करता हूँ और यहाँ पे ये ओपन है। अभी मैं क्या करता हूँ ये, अच्छा ये जो सिलेक्शन पेन होता है ये होता है यूज़ हमारे पिक्चर और शेप्स के लिए। यहाँ पे मैं कुछ शेप्स लेता हूँ, एक ये शेप लेता हूँ, उसके बाद मैं दूसरा शेप लेता हूँ। अब मेरे पास कितने शेप हो गए, दो शेप हो गए। मैं एक इमेज लेता हूँ।
अब मैं यहाँ पे इमेज भी ली और क्या शेप्स भी ली हैं। मैं चाहता हूँ कि मैं ये डॉक्यूमेंट में जो ऐड किए हुए हैं इनको मैं अभी कुछ टाइम के लिए हाइड कर दूँ। क्या कर दूँ? हाइड कर दूँ। सम टाइम होता है कि हमारे डॉक्यूमेंट में कुछ तस्वीरें और शेप्स यूज़ करते हैं, फिर कभी-कभी हम कहते हैं कि नहीं ये अभी के लिए हमें नहीं चाहिए, क्या ये अभी के लिए हमें नहीं चाहिए, तो आप उनको इजीली हाइड कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ, यहाँ सेलेक्ट किया, देखो अभी ये जो है शेप यहाँ पे पड़ा हुआ है, मगर मैंने जस्ट और जस्ट यहाँ पे हाइड कर दिया है। ये भी मैं हाइड कर, अच्छा एक बात, ये शेप जो इजीली हाइड हो जाएंगे, ये जो इमेज है ये हाइड तभी होगी जब आप इस पर क्या अप्लाई करेंगे, यहाँ पे आप रैप टेक्स्ट से आप थ्रो अप्लाई करेंगे। थ्रो अप्लाई करने के बाद आप इसको हाइड कर सकते हैं। देखिए अभी होप कि आपको ये आज का लेक्चर समझ में आया होगा। आज हमने कवर किया Styles And Editing। अगर कोई भी आपको सवाल हो, कोई भी जहन में कोई बात हो, तो आप मुझे कमेंट में इजीली पूछ सकते हैं, मैं आपको रिस्पॉन्स करने की भरपूर कोशिश करूंगा। और, अ, शॉर्टकट कीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आप किसी भी टैब पे, अ, टूल पे आप, अ, कर्सर रखेंगे तो आपको उसका नेम और उसकी, अ, साथ ही साथ आपको उसकी शॉर्टकट की भी नज़र आएगी। ये बोल्ड है कंट्रोल बी, इटैलिक है कंट्रोल आई, अंडरलाइन है कंट्रोल you, ये सबकी आपको शॉर्टकट की मिल जाएगी। ये अलाइनमेंट्स हैं, कंट्रोल लेफ्ट के लिए होता है कंट्रोल एल है, कंट्रोल आर होता है राइट के लिए, और ये होता है सेंटर के लिए कंट्रोल ई, और उसके बाद ये होता है जस्टिफाई, जस्टिफाई के लिए कंट्रोल जे। ये शॉर्टकट की मैं आपसे रिटर्न में भी शेयर करूंगा इंशाल्लाह। तो आज के लिए इतना ही, फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको फर्दर जो है टैब के बारे में बताऊंगा। Thank you.